हेलो फ्रेंट्स, आज हम बैट गाई ये 2001 की कोरेन मुवी एक्स्प्रेंग करने वाल है इस मुवी में गैंग्स्टर एक लटकी को देखता है पर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है इसके बाद गैंग्स्टर इसे हमेशा के लिए फसा लेता है ये एक अजीब ही तरह की लव स्टोरी है तो चलिए इसे एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा में कैरेक्टर हान रस्ते से जाता हुआ दिखता है वो सिटी में आता है जरा हैंग आउट करता है हान गैंक्स्टर है और ये प्रोस्टिटुइशन की ए ग्रीइंग चलाता है हान जब रस्ते से जा रहा होता है तो उसे सुन दीखती है सुन हमारी और एक मेंन क्यरेक्टर है सुन को देखती है उससे बहुत ही अट्रेक्टेड हो जाता है सुन बेंच पेटी हुए होती है तो उसके पास जाकर बेट जाता है सुन का बॉइफरेंट पाच मिनिट में वहाँ आने वाला होता है हान इसको ही घूर रहा होता है तो सुन जारा डर जाती है थोड़ी देर में सुन का बॉइफरेंट आता है ये वहाँ से जा रहे होती है पर हान उटता है उसके पाच जाता है और उसे जबरदस्तिक इस करता है अब सुन तमाचा खड़ा कर देती है उसका बॉइफ्रेंड भी उसे स्वारी कहने के लिए कहता है हान कुछ भी बोल नहीं रहा होता और सिर्फ देख रहा होता है यहां कुछ पुलीस आते हैं और इसे अपोलोजाइस करने के लिए कहते हैं हान अभी भी सुनने रहा होता तो पुलीस और हान इन दोन में फाइट हो जाती है हान अपने घर पर आता है वह उसके दो फ्रेंड्स हमें दिखाई देते हैं इसे बहुत ही गुसा आया होता है तो खिड़की वह तोड़ देता है नेक्स दिन जहां पर उसे सुन मिले थी उसे जगा पर जाकर बेट जाता है उसे सुन फिर से दिखती है तो उसका पीछा करने लग जाता है उसका क्या रूटिन है यह वह जान लेता है सुन जब लाबररी में होती है तब हान अपने फ्रेंड के साथ वहाता है हान का फ्रेंड एक वालेट लेता है और सुन के पास जाकर रख देता है ये वालेट रख कर वहाँ से चला जाता है और सुन थोड़े देर बाद इसे देखती है इसे जरा लालच आ जाता है और यह wallet वो उठा लेती है बात्रूम में जाती है और सब पैसे count करने लग जाती है इसके बाद एक आदमी इस wallet को ढूनता है और यह Sun को spot कर लेता है Sun की पीछे-पीछे भागने लग जाता है Sun भी बहुत दूर तक भागती है पर एक जगा वो रुख जाती है अब यह आदमी wallet चेक करता है कहता है तो यहाँ तो बहुत सारे पैसे थे इसमें एक चेक भी था जो 10,000 डॉलर्स का था अब मेरे सारे पैसे कोन देगा वो Sun को धमकाने लग जाता है Sun को कहता है कि अब तुम क्या करोगी Sun भागने की कोशिश करती है पर वो कहीं भी जा नहीं सकती यह आदमी कहता है कि तुम कुछ भी करो कहां से भी पैसे लाओ याद तुम्हें लेना पड़े तो लोन ले सकती हो Sun कहती है कि मुझे कोन लोन देगा यह आदमी कहता है कि मैं कुछ लोगों को जानता हो जो तुम्हें लोन दे सकते है यह आदमी फिर गैंग के पास उसे लेकर आता है यहाँ पर एक कॉंट्रेक्ट वो साइन करती है जिसमें लिखा होता है कि अगर वो पैसे पे नहीं कर पाई तो उसकी बॉड़ी पर पुरा गैंग का हकोगा यह जो सब ब्लैंड था यह हन गई था यह आदमी भी हन नहीं ब्लैंड किया था अब सुन बड़े ट्रबल में फस जाती है हन उसका यह जो बिजनेस है यह रस्ते पर चलाता है यहाँ पर जब पुलिस आता है तो उसका फ्रेंड मियोंग आगे जाता है और पुलिस को रिश्वत विगरा देख रहता है अब नेक्सिन में हम देखते है कि सुन गैंग के आदमी के पास है सुन पैसे नहीं दे पा रहे तो अब यह पुछता है कि तुम अब गया करो की यहाँ से भागने के कोशिश करती है पर यह उसे पकड़ लेता है यह उससे जबरदस्ती इंटिमेट होने के कोशिश करता है पर यहाँ हान के फ्रेंड सा जाते है यह उससे बहुत मारते है इसके बाद Han के friend सुन को उनकी area में लेकर आते है यहाँ पर इस business की जो man होती है इसे उसे soap देते है यह leader सुन से उसका नाम बोच्छती है पर सुन अपना नाम बता नहीं रही हुती है तो उसे बहुत मारती है इसके बाद सुन सब कुछ बात करने लग जाती है इसके बाद सुन के लिए वो शॉपिंग करते है और उसे भी शॉप में डिस्प्ले के लिए रख देते है रस्ते से एक आदमी जाता है और सुन को चूज करता है ये दोनों फिर रूम में आ जाते है सुन ये करना नहीं चाहती तो स्ट्रगल करने लग जाती है जिस रूम में होते है इस रूम में एक बढ़ा सा मेरर होता है मेरर के दुसरे साइड में हान सब कुछ देख रहा होता है रूम के अंदर के लोगों को हान वहा है ये पता नहीं चलता ये आदमी सुन को जबरदस्ती कर रहा है तो हान अपने फ्रेंड को बेचता है या आदमे मार नहीं रहोता तो हान का फ्रेंड उसे बहुत मारता है और वहाँ से निकाल देता है अब सुन की बॉइस उससे बात करती है पुछती है कि इससा तुम क्यों कर रही हो सुन के थी है कि मेरे फर्स टाइम पे मुझे मेरी बॉइफरेंड के साथ इंटिमेट होना है अब यह आरेंज गरवाया जाता है उसका बॉइफरेंड एक गाड़ी में उसके साथ होता है यह पूछता है कि आचानक तुमने मुझे क्यों बुलाया है Sun इसे हग करती है पर ये सब Han भी देख रहा होता है Han को जेलस मेंसुस होता है तो Sun के boyfriend के बास जाता है और उसे बहुत मारता है अब भी Sun Han को देख नहीं पाई है अब Sun की boss एक आदमी को जबरदस्ती उसके पास भेशती है Han उसके पास जाता है और पूछता है कि तुम ये सब क्यों कर रही हो ये boss कहती है कि उसे उसकी ओकाद पता चलनी चाहिए इसके बाद ये आदमी Sun के साथ जबरदस्ती इंटिमेट हो जाता है नेक्स दिन Han Sun के पास जाता है Sun को ड्राइंग करना अच्छा लगता है तो उससे एक ड्राइंग बुक वो देखकर आता है Han अपने फ्रेंड्स के साथ बैठा हूँ होता है इसमेंसे एक फ्रेंड का नाम होता है मियूं मियूं कहता है कि ये बहुत ही ब्यूटिफुल है वो हमेशा से कॉलेज गर्ल को डेट करना चाता था Sun उसे बहुत ही पसंद है ये वो Han को कहता है Sun अपने रूम में अकेली होती है और ड्राइंग देख रही होती है Han भी मिरर के पीछे से उसे आउसर करता रहता है हम फिर दिखता है कि Sun के पास Han का फ्रेंड मियूंग आ जाता है मियूंग अब Sun के साथ इंटिमेट हो जाता है और कहता है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे लगता है कि मैं ही तुमारे इस सिचुएशन के लिए रिस्पॉनसिबल हूँ जो भी सब हुआ था यानि कि Han ने Sun को फसाया था ये सब कोच वो Sun को बता देता है अब Sun बहुत ही जिर जाती है और Han के पास आती है इसे बहुत मारती है और वहाँ से चली जाती है Han अपने फ्रेंड पर बहुत ही जिर जाता है वो एक बड़ी से बैट लेता है उसे मारने कोशिश करता है पर मारता नहीं मियोंग अपने फ्रेंड से कहता है कि मैं उसे लाइक करता हूँ इसलिए मैंने उसे सब कुछ बता दिया अब Sun बहुत ही दुखी हो जाती है वो बहुत रोती है उसकी बहुत जब उसके बास जाती है तो Sun कहती है कि इस जगा पर मैं क्यों हूँ तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रही हो ये बास फिरिचेट जाती है और उसकी बाड़ी उसे दिखाती है बास के बाड़ी पर भी बहुत सारे स्कार्स है Sun की तरह ही इसने रेजिस्ट किया था इसी वज़े से उसे बहुत मारा गया था Sun अब बहुत दारूपी थी है और सो जाती है रात में Sun उसके पास आकर बैठ जाता है Sun थोड़ी से उटती है और Sun बरी उल्टी करते थी है इसे बाद Sun दूसरी औरत के साथ इंटिमेंट होने के कोशिश करता है पर उसे गलत लगता है और वहाँ से वह चला जाता है इस दिन Sun जब रेडी होती है तो उसे बहुत ही डिप्रेस्ट मैसूस होता है इस शीशी की तरफ देखने लग जाती है Han भी उसे ही देख रहा होता है Han उसे समझने के कोशिश करता है Han को उसके लिए काम करने वाली एक लड़की बुला थी है और कहती है यहाँ कुछ ना कुछ तो गड़ बड़े उसे लग रहा होता है कि उसे कोई देख रहा है इस लड़की की रूम में हो जाता है और सब को चेक करता है तो उसे वहाँ एक कैमेरा मिलता है यह कैमेरा Han की ही दूसरे फ्रेंड यून ने लगाया होता है इन सब लड़कियों के जो बहुत है यह यून को बहुत मारती है यून जब वहाँ से चला जाता है तो मियूंग हां को समझाता है वो कहता है कि इसके फाइदर को गैंसर है इनकी इलाज के लिए बहुत सारे बैसे लगने वाले थे इसी वज़े से इसने किया होगा Han भी यून के पास जाता है और उसे माफ कर देता है यून अब नहीं नहीं यहाँ आई है तो सब कस्टमर यून के पास जाते है दूसरी लड़किया जो यहाँ काम करती है इससे जगड़ा करती है इससे स्लैब भी हो कर देती है मियूंग अब अपने फ्रेंड से बात कर रहाता है वो कहता है कि क्या मुझे Han को जाकर बता देना चाहिए कि मैं यून से बहुत प्यार करता हो मियूंग अब सुन के पास जाकर कहे भी देता है वो कहता है कि सब कुछ सही रहा तो मैं उसे शादी भी करने माला हो तुम्हें उसके साथ जो भी किया इसके लिए मैं तुम्हें माफ कर दूँगा म्यून अब सुन के पास जाता है और अपनी सब feelings उसे बता देता है सुन इस वर believe नहीं करती सुन फिर कहती है कि अगर सच्चूस में तुम मुझसे प्यार करती हो तुम मुझे यहां से बाहर निकलने में मदद करो म्यून फिर सुन को बाहर निकलने में हेल्प करता है और सुन वहाँ से चली जाती है सुन अपने घर के पास ही होती है तभी हान उसे फिर से उठा लेता है म्यून को जब पता चलता है कि हान सुन को लेने के लिए गया है तो वो कहता है कि यह भी सही ही होगा मैं उसे बहुत ही मिस कर रहा हूँ हान सुन को बीच पर लेकर आता है बीच पर हम देखते है कि रेट ट्रेस में एक लड़की है यह लड़की समुंदर में जा रही है और हान इसे ही देख रहा होता है जिस पॉट पर वो बेठे हुए होते है तो फाड़ी होई फोटोग्राप सुन को भाहा मिलती है यह उठा ले थी है और रख ले थी है सुन हान को कहती है कि प्लीज मैं जाने तो पर हान उसे फिर से वापस लेकर आता है इस राद हान सुन के पास आता है यहां कर वो रोने लग जाता है रो रो कर ही सो जाता है हान के गैंग का जो ओरिजिनल बॉस था ये जेल में गया था और वो छूट कर वापस आ चुका है ये जब एरिया में आता है तो सुन के पास जाना चाता है हान को है सही नहीं लगता तो अपने फ्रेंड को भेश कर अपने बॉस को भाहर निकाल देता है बॉस का एक राइड हैंड आदमी होता है जो हान को बहुत इंजूर कर देता है इसके बाद वो और हान इन दोनों में वन टो एन फाइट होती है इस फाइट में हाने पेपर को ही चाकू की तरह शेप देता है और इस आदमी को मार डालता है अब बॉस केता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बदलियो उसे जौब दे कर वहाँ से चला जाता है बॉस ने प्रिटेंड तो किया है कि हान को उसने माफ कर दिया है पर एक्चूल में उसने उसे माफ नहीं किया होता एक आत्मी को भेजता है जो एक बहुत बड़ा शीशा लेकर जा रहा होता है हान के पास जाकर उसके पेट में ही डाल देता है हान बहुत ही इंजोर्ड होता है पर उसे प्रॉपर मेडिकल अटेंशन मिल जाता है अब नेकसिन में हम देखते है कि यून और मियूं ये दोनों फ्रेंड हैंग आउट कर रहे होते है वो आपर पुलिस हपता लेने के लिए आता है यून हर एक पुलिस को हेट करता है ये पूरी हेट पुलिस को पता चलती है पुलिस कहता है कि ऐसे मुझे क्यों देख रहे हो मैं उन पुलिस को रोकता है और कहता है कि उसकी आखे ही वैसी है तुम इसे इग्नोर कर दो यून पुलिस पर बहुत ही चिड़ गया आता है तो रात में जाकर उस पुलिस को मार कर आता है हान को जब एबात पता चलती है तो उसे बहुत गुस्सा आता है यून अगर जेल में गया तो उसके बूरी लाइफ बरबाद हो सकती है यून के फादर भी बिमार रहते है उस पर हान को तरस आता है और यून की जगा पर अब हान जेल में जाने वाला है हान अल्रेडी जेल में जा चुका है तो इस बार उसे फासी होगी हान को टेतरो में डाल दिया जाता है सुन को हान के बारे में जब पता चलता है तो बहुत ही सैड हो जाती है उसके पॉस उसके पास आती है तुम इस तरह से मर नहीं सकते, तुमने मेरी लाइफ बरबात की है, तुम यहाँ से बाहर निकलना होगा जब यून सुन को लेकर जा रहा होता है तो गाड़ी रोग लेता है तो कहता है कि आप तुम यहाँ से चली जाओ वो उसे फ्री करने वाला होता है पर सुन मानती नहीं सुन ने बीच से जो फोटोग्राफ ली थी इसमें हान है और एक लड़की के साथ है यह वही लड़की है जो हान बीच में देख रहा था नेकसिन में हम देखते है कि इनके एरिया में और एक पुलिस वाला ब्राइब लेने के लिए आता है वो डिसाइड करता है कि अब इस पुलिस ओफिसर को मार देगा और जेल में चला जाएगा यह अब इस पुलिस ओफिसर को मार देता है और जेल में आ जाता है जेल में भी यून की उसकी इन्वेंट के साथ नहीं जमती तो यहाँ भी वो बहुत मार खाता है हान का आज मरने का डे आ जाता है यहाँ भर यून बहुत ही तमाशा ख़ड़ा करने लग जाता है जेल से बाहर आ जाता है, हान फिर से मिरल के बीचे के रूम में जाता है और सुन को देखता है, सुन को न्यूज मिलती है कि हान अब बाहर निकल चुका है, हान फिर सुन के बाहर जाता है और इसे देखकर यह खुश होती है, इसे हग करती है और रोने लग जाती है, नेक्स द मिउंग को लगता है कि हान ने सब कुछ बरबाद कर दिया है राद में ड्रंक हो जाते और इन दोनों की फैट हो जाती है इस fight में म्योंग हान के पेट में चाकू डाल देता है हान खुन से लत्पत होता है और वो आगे चला जाता है हान फिर अपना इलाज करवाता है कि हान ने सुन को जिस बीच पर लाया था उसी बीच पर सुन पहुच जाती है जिस spot पर उसे photograph के pieces मिले थे इनी pieces को ढूनने लग जाती है सारे pieces को ढून लेती है और यह photograph अब वो complete करती है जब वो देखती है तब हान की जो पहली girlfriend थी यह सुन की तरह ही दिखती थी पहली बार हान ने जब सुन को देखा था तो बिलिव नहीं कर पाया था हान ने सुन के साथ जो भी किया था वो गलत किया था पर सुन को realize होता है कि उससे बहुत प्यार करता है जिस dress में हान की girlfriend की photo होती है वो ही dress यून बाय करकर आती है यह पहन कर बीच पर नज़र रखती है थोड़ी दिर में वहाँ हान भी आता है हान की पास आती है और बेट जाती है इसके बाद हम देखते है कि हान एक ट्रक पाय करता है यहाँ पर वो बिस्तर दक्या वगरा सब कुछ लगाता है यानि को यहाँ रह सके यहाँ पर रहने खाने के लिए जो भी सब चीज़े होती है यह सब वो रख देता है हान और सुन दोनों फ्री हो जाते है और एक दूसरी के साथ वो जिन्दगी बिताने वाले है यह एक अजीब ही लव स्टोरी थी जिसे कोई भी जस्टिफाइ नहीं कर सकता यही आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आप कोई वीडियो चलागा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिफेशन आइकोन दबाना भी मत भूले है हम फिर से मेलेंगे और एक नहीं मुविज के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे